दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पोषक तत्व, उनके प्रकार, उनके स्रोत और फायदे। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि धरती पर बसे सभी जीव जीने के लिए भोजन पर निर्भर होते हैं। सच तो यह है कि अन्न के बिना इस जीवन की परिकल्पना ही नहीं की जा सकती है। जब से हम लोग माँ के गर्भ में आते हैं, पलते बढ़ते हैं, जन्म लेते हैं, शिशु से बालक, बालक से किशोर और किशोर से वयस्क बनते हैं, अन्न ही इस शरीर की रचना करती है। शरीर को हिष्ट पुष्ट रखता है और दिनचर्या यानी कि नित्यचर्या की विभिन्न गतिविधियों के लिए हमें शक्ति देता है। विविध भोज्य पदार्थों को उनकी रासायनिक संरचना, पौष्टिक गुणों और पोषक क्षमता के आधार पर पोषक वैज्ञानिकों ने पोषक तत्वों को कई भागों में कई प्रकार से वर्गीकृत भी किए हैं। तो पोषक तत्व जो है नॉर्मली छः प्रकार का होता है: प्रोटीन, विटामिन, वसा, खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट और जल। इन छः पोषक तत्वों में से तीन पोषक तत्व जो हमारे शरीर को अधिक मात्रा में ज़रूरत होती है और तीन पोषक तत्व लो अमाउंट में। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा हमारे शरीर में ज़्यादा अमाउंट में ज़रूरत होता है, इसीलिए इसे बृहत पोषक तत्व कहेंगे। और विटामिन, खनिज और जल हमारे शरीर में कम अमाउंट में ज़रूरत पड़ता है। अगर हम अपने शरीर में पाँच लीटर जल को इनपुट करेंगे, अगर हम लोग पाँच लीटर के आसपास जल पीते हैं, पानी पीते हैं, तो बहुत लो अमाउंट में ही हमें इससे मिनरल्स मिलता है, पोषक तत्व मिलता है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं प्रोटीन के बारे में। दोस्तों, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि पोषक तत्वों में प्रोटीन का पहला स्थान होता है। तंदुरुस्त रहने के लिए हमें समुचित मात्रा में प्रोटीन को लेना जरूरी होता है। शरीर में इसके कई दायित्व होता है, कई वर्क होता है। यह शरीर में चल रहे निर्माण कार्य के लिए अनिवार्य होता है। इसकी मदद से ही कोशिकीय स्तर पर ताउम्र अंगों के भीतर परस्पर या मरम्मत होती है। पुरानी कोशिकाएँ जब जर्जर होकर नष्ट हो जाती है तो नई कोशिकाएँ उसके स्थान ले लेती है। शरीर की रोग बचाव प्रणाली यानी कि इम्यूनिटी भी हमलावर जीवाणुओं के विरुद्ध प्रोटीन से ही अस्त्र शस्त्र तैयार होता है, यानी कि इम्यूनिटी बनता है। प्रोटीन की सहभागिता से ही शरीर हीमोग्लोबिन और कई अन्य एंजाइम और हार्मोन बनाता है। प्रोटीन के मुख्य स्रोत के बारे में अगर देखा जाए तो आहार में हमें रोजाना 10 से 15 प्रतिशत कैलोरी प्रोटीन से लेनी ज़रूरी होती है, जिसमें से दालें, सोयाबीन, अनाज, मूंगफली, दूध, पनीर, ये खा कर के हमें प्रोटीन को, प्रोटीन की आवश्यकता को पूरी कर सकते हैं। इन सभी भोज्य पदार्थों में प्रोटीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है।
नेक्स्ट अगर पोषक तत्वों के प्रकार के बारे में बात करते हैं तो उसके अंदर में आता है वसा। वसा के शरीर में कई रूप होता है, जैसे ट्राइग्लिसराइड, वसीय अम्ल या फिर कोलेस्ट्रॉल। भोज्य पदार्थों में नित्य मिलने वाली वसा हमें ऊर्जा प्राप्त करती है या ऊर्जा देती है। ऊर्जा भी थोड़ी नहीं, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से दो गुनी वसा से हमें मिलता है। प्रति ग्राम प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से मात्र चार और वसा से हमें पूरी नौ कैलोरी मिलती है। वसा के रहने पर ही हम भोजन से vitamin A, vitamin D, vitamin E और आ, और अनेकों विटामिन्स के जज्ब कर पाते हैं। शरीर में यह सभी महत्वपूर्ण अंगों के इर्द गिर्द इकट्ठी होकर इन्हें सुरक्षा प्रदान करती है। इसी से हमारे भीतर चुनिंदा हार्मोन की रचना होती है। यह तंत्रिकाओं को इंसुलिन भी प्रदान करती है और त्वचा के नीचे जमी रहकर हमें ठंड से भी बचाती है। वसा का प्रमुख स्रोत अगर देखा जाए तो आहार में 20 से 30 प्रतिशत कैलोरी वसा से प्राप्त करना उचित है। यह वसा हमें कई भोज्य पदार्थों से मिलती है। जंतु से प्राप्त होने वाले भोज्य पदार्थ जैसे कि घी, मक्खन, चीज़ और वनस्पति से जैसे सरसों, मूंगफली, करडी, सूरजमुखी, जैतून, सोयाबीन और मकई से बने खाद्य तेल और मेवे की गिरियाँ वसा के अच्छे स्रोत हैं। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो कुछ वसा हमें अन्न से भी प्राप्त होती है, जैसे चावल और गेहूं में तीन तीन प्रतिशत और बाज बाजरे अगर देखा जाए तो बाजरा में साढ़े छः प्रतिशत वसा पाई जाती है। चलिए अगला पोषक तत्व है कार्बोहाइड्रेट। भोजन का सबसे बड़ा अंश कार्बोहाइड्रेट होता है। इनसे शरीर के सभी अंगों को काम करने की शक्ति मिलती है। मस्तिष्क सोचता और विचार करता है। दिल की धड़कने जो है जिंदा रहती है और पेशियाँ मुस्तैदी से भाग दौड़ कर पाती है, ढंग से भाग दौड़ कर पाती है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो कार्बोहाइड्रेट मूलतः शुगर से बने होते हैं। विविध प्रकार के शुगर जैसे ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज। शुगर अल्कोहल जैसे कि सार्बिटॉल, जाइलिटॉल और मैनिटॉल और स्टार्च अगर देखा जाए तो एमिलोज और एमिलोपैक्टिन। कार्बोहाइड्रेट ही विविध रूप होता है। सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट का रूप है। फलों में फ्रुक्टोज, दूध और दुग्ध उत्पादकों में लैक्टोज, चीनी, शहद, मिठाई, गोलियाँ, toffee, chocolate, jams, cake, pastry में सुक्रोज और ग्लूकोज अगर देखा जाए तो सभी शुगर रूपी कार्बोहाइड्रेट है। तो जितने भी मीठा पदार्थ है, भात, आलू, चावल, स्वीट पोटैटो, इन सब में कार्बोहाइड्रेट मिलता है। इनकी तुलना में स्टार्च में पाए जाने वाले कार्बोहाइड्रेट संयुक्त किस्म में होते हैं। इनके प्रमुख स्रोत अनाज, चावल, दालें, आलू, शकरकंद और कंदमूल है, जड़ वाले प्रोडक्ट। सेलुलोज भी एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि पेड़ पौधों में पाया जाता है। यह मनुष्य में, मनुष्य इसे पचा नहीं पाता है क्योंकि हमारा बॉडी जो होता है वो अपेंडिक्स नाम का एक ऑर्गन जो एक्टिव अभी नहीं है, जिसके कारण वनस्पति में मिलने वाले सेलुलोज का पाचन हम लोग नहीं कर पाते हैं। कार्बोहाइड्रेट का स्रोत अगर देखा जाए तो आहार में 50 से 60 प्रतिशत कैलोरी कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त करना स्वस्थप्रद होता है। ये कैलोरी प्राकृतिक वनस्पतियों जैसे हरी सब्जी, फलों और दूध से जितनी अधिक मात्रा में प्राप्त की जाए उतना ही बेहतर होता है, उतना ही स्वास्थ्यवर्धक होता है। इन भोज्य पदार्थों में न सिर्फ कैलोरी बल्कि विटामिन, खनिज, प्राकृतिक रेशे और दूसरे अनिवार्य पोषक तत्व भी समुचित मात्रा में मिलते हैं। अगले पोषक तत्व है विटामिन और खनिज लवण। तो विटामिन और खनिज अनिवार्य पोषक तत्व है। शरीर इनकी प्राय अपने से रचना नहीं कर पाता है, लेकिन शरीर में इनकी समुचित मात्रा में उपलब्ध होना स्वस्थ और निरोगी बने रहने के लिए ज़रूरी होता है। विटामिन और खनिज हमें ऊर्जा तो नहीं मिलती है इनसे, पर शरीर में बहुत से क्रियाकलाप इनकी मदद से संपूर्ण हो पाते हैं। विटामिनों की ज़रूरत बहुत सूक्ष्म मात्रा में होती है। खनिजों से शरीर के कुल भार का चार प्रतिशत अंश निर्मित होता है। शरीर को कई प्रकार के विटामिन्स और खनिज की आवश्यकता होती है। इनके अलग-अलग स्रोत हैं और अलग-अलग उपयोगिताएं भी। इनकी कमी पर होने वाले अलग-अलग प्रकार की समस्याएं भी उठकर खड़ी होती है। नेक्स्ट अगर देखा जाए जल के बारे में तो शरीर का दो तिहाई भाग जल से बना होता है। शरीर की सभी द्रव रचनाओं जैसी रक्त, लाशिका, प्रमस्तिष्क, मेरु तरल और जोड़े के स्नेह तरल का अधिकांश भाग जल से ही निर्मित होता है। शरीर की ताप नियंत्रण प्रणाली इसके बिना काम नहीं कर सकती। जल में घुलनशील ही अनावश्यक जैव रासायनिक पदार्थ शरीर में छूटकर मूत्र, विष्ठा और पसीने के रूप में निष्कासित होता है, यानी शरीर से बाहर निकलता है।
शरीर के लिए जल का प्रमुख स्रोत पेयजल होता है, लेकिन दूसरे द्रव और भोज्य पदार्थ में भी जल बड़ी मात्रा में विद्यमान रहता है। स्वस्थ रहने के लिए शरीर में जल की मात्रा पर्याप्त बनी रहना ही अनिवार्य होता है। तो दोस्तों, आज हम लोग बात किए पोषक तत्व, उनके प्रकार और उनके फायदों के बारे में। तो I hope कि आप लोगों को पोषक तत्वों के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, आज के लिए इतना ही। Thank you.